हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं vaibhav global limited stock के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत ऊपर के लेवल से ये स्टॉक ऑलरेडी करेक्ट हो चुका है, लेकिन हम लोग को पता है काफ़ी सारे इन्वेस्टर जो होते हैं वो जब स्टॉक करेक्ट होता है, ऑलरेडी हम लोग भी डिस्कस करते हैं कि जब भी गिरावट किसी क्वालिटी स्टॉक्स में हो तो आप लोगों को वहाँ पर एसआईपी करनी चाहिए। जिन लोगों के पास ऑलरेडी वो स्टॉक हो तो उनको एवरेजिंग करनी चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप लोग ने देखा हज़ार रुपये का स्टॉक 500 के लेवल पे आ गया, तो बहुत से लोगों ने 700 पे भी एवरेजिंग की होगी, बहुत से लोगों ने देखा होगा कि 600 के लेवल पे भी एवरेजिंग करी होगी, तो यहाँ पे उसके भी नीचे स्टॉक आ चुका है। तो आप लोगों को क्या करना चाहिए वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको सीखने को मिल सकती हैं। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं जरूर कहना चाहूँगा, चैनल पर पहली बार होंगे तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो आप लोग देख रहे हैं पिछले पाँच दिनों से यहाँ पे कंटिन्यूअस तेज़ी आपको देखने को मिल रही है। देख सकते हैं यहाँ पे लगभग 500 के लेवल पे स्टॉक पहुँचता हुआ नजर आ रहा था और पाँच सौ अस्सी रुपये के लेवल पे कुछ ही दिनों के अंदर यहाँ पे स्टॉक में आ गया। काफ़ी हैवी वॉल्यूम के साथ यहाँ पे बाइंग लौटती हुई नजर आ रही है नीचे के लेवल पे। यहाँ दोस्तों ऊपर के लेवल से तो स्टॉक करेक्ट हो चुका है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि स्टॉक जो है वो बेस बनाता हुआ नजर आ रहा है। आप लोग देख सकते हैं अगर लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेशन फेस यहाँ पे देखने को मिला है पाँच सौ के लेवल पे। तो हम लोगों को ये चीज़ समझनी चाहिए, यहाँ पे स्टॉक बेस बना रहा है और ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा करेक्शन होने की वजह से यहाँ पे अब ज़्यादा चांसेस नहीं रहते कि उससे भी नीचे यहाँ पे करेक्शन हो। कंपनी में गिरावट की वजह क्या थी वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा कंपनी की मेन जो गिरावट की वजह है वो है operating profit margin. Expenses company के बढ़ रहे हैं, हम लोगों को पता है इसका जो बिजनेस है वो टोटली डिपेंड करता है मार्जिन के ऊपर। बेसिकली अगर बिजनेस किसी को नहीं पता हो तो जरूर हम लोग डिस्कस करेंगे। ज्वेलरी, एसेसरीज, लाइफस्टाइल प्रोडक्ट बनाता है ये, जिसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे कि रिंग्स हो गया, बैंगल्स हो गया, ब्रेसलेट वगैरह हो गए, वॉचेस हो गए, हैंड बैग हो गए, उस इसी तरीके के बहुत सारे प्रोडक्ट आपको इस कंपनी के देखने को मिलते हैं। तो इन सारी चीज़ों में आप लोगों को देखने को मिलता है जितने ज़्यादा मार्जिन होगा उतना ही कंपनी प्रॉफिट कमाएगी। अब कंपनी जो प्रोडक्ट है वो बहुत ही डिफरेंट तरीके से सेल करती है। इसके अमेरिका में ओमनी चैनल्स हैं, रिटेल नेटवर्क है इनका, उस तरीके से अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं। साथ ही साथ वेब, वेब प्लेटफॉर्म है, आजकल देखते होंगे आप लोग काफ़ी सारे वेब प्लेटफॉर्म आते हैं जिनमें आप लोग जाके ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं। तो इसकी तरीके भी shopping dot com, Tej dot co dot R K dot com, इस तरीके की इसकी वेबसाइट्स हैं। 67% रेवेन्यू ये टीवी प्लेटफॉर्म से कमाता है और बाकी 33% के रेवेन्यू ये वेब प्लेटफॉर्म से आपको कमाती हुई कंपनी नज़र आती है। तो बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कोविड की वजह से यहाँ पे लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स में थोड़ी बहुत गिरावट आई है। लोगों के पास मनी नहीं है खरीदने के लिए, तो डेफिनेटली यहाँ पे लोग फालतू चीज़ों में एक्सपेंसेस थोड़ा सा कम करते हुए नजर आ रहे हैं। तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तो थोड़ा बहुत रेवेन्यू भी इस कंपनी का डाउन होता हुआ नजर आया है। मार्च 2021 में 666 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था। उसके बाद देख सकते हैं जून में 682 करोड़ के आसपास रेवेन्यू, फिर सितंबर में 635 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू, मतलब कि यहाँ पे रेवेन्यू में डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। दिसंबर 2020 में 725 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था। तो डेफिनेटली थोड़ा सा बिजनेस यहाँ पे डाउन होता हुआ नजर आ रहा है, जिसके चलते स्टॉक में भी कंटिन्यू हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं है लॉन्ग टर्म में कंपनी खराब परफॉर्मेंस करके दिखा रही है। देख सकते हैं यहाँ पे जो year on year basis performance है वो काफ़ी तेज़ी है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। पिछले 10 सालों से लगातार 20% के सी ए जी आर से कंपनी का जो प्रॉफिट मार्जिन है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, प्रॉफिट ग्रोथ होती हुई नजर आ रही है। पिछले 5 सालों से धमाकेदार तेजी इस स्टॉक ने दिखाई है, कंपनी ने दिखाई है, बहुत तेजी से यहाँ पे आपको ग्रो होती हुई कंपनी नजर आई है। देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग 112 करोड़ का प्रॉफिट 2018 में, उसके बाद 154 करोड़ का प्रॉफिट, फिर 190 करोड़ का प्रॉफिट, 272 करोड़ का प्रॉफिट, फिर 289 करोड़ का प्रॉफिट। तो कंपनी के ईयर ऑन ईयर बेसिस पर काफ़ी शानदार ग्रोथ चल रही है, लेकिन वही ऑलरेडी हम लोग ने डिस्कस किया क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खराब आते हुए नजर आए। वहीं पर अगर हम लोग के शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पे एफ I eyes और डी I eyes ने कोई भी ज़्यादा सेलिंग नहीं करी है, केवल और केवल प्रमोटर्स के हाथ से आप लोगों को यहाँ पे थोड़ी बहुत सेलिंग देखने को मिली है। देख सकते हैं 64% के आसपास का स्टेक होल्ड करते थे 2018 में, जो कि अब 58.110 हो गया है। वहीं पे आप लोग देखेंगे कि हर क्वार्टर में थोड़ा बहुत ही स्टेक, लेकिन यहाँ पे प्रमोटर ने ही स्टेक जो है डिक्लाइन किया है। यहाँ पे 0.40 से 0.35 आपको होता हुआ नजर आया, फिर 0.35 से 16 और साथ ही साथ 0.16 से 10। तो यहाँ पे प्रमोटर जो है वो हल्की फुल्की सेलिंग आपको करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके चलते इस स्टॉक में और थोड़ा बहुत प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो ये सब तो हो गई है यहाँ पे गिरावट की बातें, लेकिन दोस्तों अब हम लोगों को क्या करना चाहिए। अब दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि पिछले एक साल के अगर हम लोग रिटर्न प्रोफाइल देखें तो ये एक पीक बनती हुई नजर आई थी, जहाँ पे आप लोगों को ये स्टॉक देख रहा था स्प्लिट होता हुआ नजर आया था। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूस गिरावट आपको देखने को मिल रही है। अगर हम लोग गूगल के चार्ट पे जाएँ तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अगर पिछले एक साल का डाटा देखें तो लगभग 40% के आसपास के यहाँ पे आपको रिटर्न देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग पिछले 5 साल की बात करें तो 1000% के रिटर्न देखने को मिल रहा है, मतलब कि पिछले 5 सालों में पैसे को 11 गुना कर दिया है। और मैक्स रिटर्न देखें इस कंपनी के तो दोस्तों कंपनी ने हमेशा ही अपने इन्वेस्टर को अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। 1997 से 15,000% रिटर्न डिलीवर करके दिखा दिए हैं। तो मतलब कि कंपनी ओवरऑल काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक पीक बनती हुई नजर आई। अगर हम लोग पिछले 2020 से देखें तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 2020 से इस स्टॉक ने लगभग 421% रिटर्न हम लोगों को डिलीवर करके दिखा दिए थे, 500% रिटर्न, मतलब कि एक साल के अंदर ही पैसे को 5 गुना कर दिया था। तो कोई भी स्टॉक अगर इतनी तेज़ी से रन अप करता है तो दोस्तों ऊपर के लेवल से उस स्टॉक में करेक्शन आना कंपलसरी है। ऐसा नहीं है कि वन वे कोई स्टॉक भागता ही जा रहा है, उसमें अगर थोड़ी बहुत निगेटिव न्यूज़ आएगी तो उस स्टॉक में करेक्शन भी आएगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिला फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट के आसपास का करेक्शन, जो कि होना लाजमी बात था। आपको आराम से यहाँ पे होल्ड करके रहना है, क्योंकि ये स्टॉक का जो एवरेजिंग है, जो फेयर वैल्यू है, वो 750 के अराउंड आती है। तो आराम से कभी भी आपको ये स्टॉक 730, 750 के अराउंड यहाँ पे ट्रेड होता हुआ नजर आ सकता है। तो डेफिनेटली आप लोगों को होल्ड करके चलना है। अगर आप लोगों ने शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए इस स्टॉक को ले रखा है तो दोस्तों अगर ये स्टॉक 750 के पास आता है तो आप लोग सेल करके निकल सकते हैं, क्योंकि इसको 1000 के लेवल पे जाने में थोड़ा टाइम लग सकता है, अपने 52 वीक हाई को रीच करने में थोड़ा टाइम लग सकता है, 6 महीने एक साल भी लग सकते हैं। तो डेफिनेटली आप लोगों को अगर स्टॉक साढ़े सात सौ से आठ सौ के लेवल में आए तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे सेल करके चल सकते हैं, क्योंकि इस स्टॉक में ऑलरेडी हम लोग ने देखा है पिछले एक साल में काफ़ी तेज़ी रैली आई है और यहाँ से आप लोगों को ये स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन फेज में जाता हुआ नजर आ सकता है। आई होप ये वीडियो आपको थोड़ा बहुत समझ आया होगा और आप लोगों को थोड़ा हेल्पफुल होगा। अगर आपके लिए थोड़ा बहुत भी ये वीडियो हेल्पफुल है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल में फर्स्ट टाइम होंगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।